हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके यहाँ पे रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं, देखिए STOCK MARKET में आप लोगों को पता है दोस्तों कि बहुत सारे सेक्टर्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। एंड अभी आप लोगों को ये भी पता चल चुका है कि ये जितने भी सेक्टर्स है हमारे सामने आप यहाँ पे देख सकते हैं, इतने ही नहीं है, ये तो सिर्फ निफ्टी वाले में कुछ आप लोगों के सामने यहाँ पे रखे हैं। बहुत सारे सेक्टर्स है जैसे कि बैंक है, AUTO है, फाइनेंस है, F M C G, I T, media, metal, pharma, right, P S U, private, realty, power sector भी रहता है। देन उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें केमिकल सेक्टर भी रहता है। बहुत सारे सेक्टर यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। एंड ये भी आप लोगों को पता है कि अगर आप STOCK MARKET में बहुत समय से हो तो सभी के सभी सेक्टर एक साथ कभी भी नहीं चलते। यस, ये आपको भी पता है। कोई सेक्टर मतलब अगर आपके पोर्टफोलियो में बहुत सारे अलग-अलग सेक्टर से कुछ स्टॉक्स जुड़े हुए रहेंगे तो आपको पता है कि एक कोई तो सेक्टर ऐसा रहेगा जो अच्छा कर रहा है, कोई एक सेक्टर ऐसा रहेगा जो बहुत अच्छा कर रहा है, कोई एक ऐसा सेक्टर रहेगा कि वो क्या मतलब फुल फ्लैट टाइप ही चल रहा है, ना अच्छा ना बुरा, फ्लैट ही चल रहा है। कोई बुरा कर रहा है तो कोई बहुत बुरा कर रहा है। मतलब ये ऐसा मिक्स रिएक्शन हम लोग को देखने को मिल जाता है। ये बहुत बार मैंने आप लोगों को बताया कि ये जो एक सर्कल रहता है, राइट, आज कोई यहाँ पे टॉप पे बैठा हुआ है वो कभी ना कभी हम लोग को बॉटम पे भी आते हुए देखने को मिलेगा। एंड सेम जो बॉटम पे वो कभी ना कभी टॉप पे भी जाएगा। ऐसा हिस्ट्री में भी हम लोगों ने बहुत बार देखा हुआ है। अभी के फिलहाल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि बैंकिंग सेक्टर इतना कुछ खास नहीं किया है, राइट, फ्लैट हम लोग यहाँ पे बोल सकते हो। देन अगर फाइनेंस की भी बात करें वैसे ही एफएमसीजी भी फ्लैट ही चल रहा है। आईटी सेक्टर ने बहुत अच्छा किया है, राइट, तो कुछ हद तक प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो फार्मा सेक्टर भी कोविड में बहुत अच्छा किया, राइट, ऐसा हम लोग को कुछ परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल जाता है। पर दोस्तों एक ऐसे सेक्टर की हम लोग बात करने वाले हैं जहाँ पे अभी हम लोग को क्या देखने को मिल रहा है, रिकवरी देखने को यहाँ पे मिल रही है, जो कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ लगभग 3 से 4 साल हो गए दोस्तों जिस इस सेक्टर ने बहुत ज़्यादा परेशान किया। परेशान किया मतलब बहुत नीचे गया एंड बहुत नीचे के बाद रिकवरी देखने को मिली, तो यूजुअली जो एग्रीगेटली परफॉर्मेंस है वो फ्लैट देखने को मिला है, मतलब गिरावट ऐसी हुई, ठीक है, एंड वापस अभी हम लोग को यहाँ पे वहाँ पे ही वो स्टॉक आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मतलब हम कह सकते हैं कि कमबैक सॉलिड है। एंड अभी इस सेक्टर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पिटाई हो चुकी है, तो फ्यूचर की अगर हम लोग बात करें इसके लिए फ्यूचर ओपन है। हाँ, प्लस माइनस थोड़ा बहुत होता रहेगा, बट ये जिस तरीके से पहले हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला था उस तरीके के निशान अभी तो फिलहाल तो देखने को नहीं मिलेंगे। एंड वो सेक्टर है दोस्तों AUTO सेक्टर। आप सभी लोगों को पता होगा कि यहाँ पे मैंने बहुत बार बताया कि 2018 से AUTO सेक्टर में बहुत सारे बदलाव हुए, ऐसे ऐसे डिसीजन सरकार ने लिए जिसके चलते AUTO कंपनियां की धज्जियां उड़ गई, राइट। जैसे कि आपको पता है बहुत सारे अनसर्टेनिटीज क्रिएट हो गए एंड पूरा का पूरा सेक्टर, जैसे मैंने आपको कहा था ये कोई इंटरनल इशू नहीं था, ये एक्सटर्नल इशू है। अगर आपकी कंपनी है तो आपके अगर कॉम्पिटिटर की भी AUTO वाली कंपनी है तो उनके लिए भी वो सेम रूल्स एप्लीकेबल यहाँ पे होते थे। एंड जो रूल्स थे वो ऑटो कंपनीज के लिए अच्छे नहीं थे। शुरुआत हुई थी, मैंने बहुत बार आप लोगों को बताया था कि लोडिंग कैपेसिटी से रिलेटेड। लोडिंग कैपेसिटी मतलब आप लोगों को जैसे मैंने एक एग्जांपल भी बताया था यहाँ पे कि अगर आपका एक ट्रक है, ठीक है, इस ट्रक में अगर हम लोग बात करें आप सौ ही सामान लेकर जा सकते हो, राइट। सरकार ने क्या किया बाद में बता दिया कि ये ट्रक में आप लोग डेढ़ सौ का भी सामान लेकर जा सकते हो। मतलब क्या हुआ यहाँ पे, पहले क्या होता था, लोगों को अगर तीन सौ का सामान लेके जाना है तो तीन ट्रक खरीदने पड़ते थे। बाद में सरकार ने बोला दो डेढ़ सौ, तो फिर दो ही ट्रक में काम हो गया। तो ऐसे लोडिंग कैपेसिटी क्या कर दिया सरकार ने, बढ़ा दिया टन के हिसाब से। एंड इसके चलते जो ऑटो कंपनीज इससे रिलेटेड डील करती थी उनका डिमांड हम लोग को धीमे धीमे कम होते हुए देखने को मिला, राइट। बट जैसे मैंने कहा ये एक्सटर्नल इशू था। देन उसके बाद बहुत सारे बी एस सिक्स नॉर्म्स की अगर हम लोग बात करें, इंजन से रिलेटेड बहुत सारी बातें करें, ऐसे बहुत सारे बदलाव देखने को मिले। देन इलेक्ट्रिक व्हीकल की बातें देखने को मिली। सो बेसिकली मैं बात क्या कहना चाहता हूँ कि ऑटो सेक्टर ने यहाँ पे बहुत सारा चीज़ें यहाँ पे झेल चुके हैं। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो जितना वर्स्ट था वो हम लोगों ने ऑलरेडी यहाँ पे देख लिया। मतलब अगर मैं आपको कुछ झलक के दिखा दूँ कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि एग्जैक्टली कौन सा स्टॉक है, क्योंकि सभी के चार्ट पैटर्न आपको ऐसे ही देखने को मिलेंगे। 2018 से ऐसे डाउन एंड 2022 तक अगर हम लोग बात करें तो ऑलमोस्ट रिकवरी के मोड में। हाँ, ये डिपेंड करता है इंडिविजुअल स्टॉक का अपना अपना परफॉर्मेंस हो सकता है। जैसे कि कुछ आ, मैं आप लोगों को एग्जांपल दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, ये स्टॉक देखिए कैसा देखने को मिल रहा है। देखिए 2018 दिख रहा है, बिल्कुल वहां से ही हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला। प्लस 2020 का तड़का भी लग गया कोविड के चलते। बट देखिए कंपनी खराब नहीं थी तो कमबैक किया एंड आज उसी के आसपास हम लोग को 2022 में ये कंपनियां आते हुए देखने को मिली। ये एक एग्जाम्पल हुआ, ऐसे कितने सारे एग्जाम्पल। ये देखिए एक और एक स्टॉक है, मेन चीज मैं बता रहा हूँ उसको फोकस रखना। देखिए 2018 दिख रहा है, पूरा का पूरा सेक्टर नीचे 2020 तक, देन कम बैक देखिए 2022 में इस लेवल को उसने अभी यहाँ पे मैच किया है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो देखिए ये एक और एक कंपनी है, 2018 देख लेना, 2018 से गिरावट 2020, देन हम लोग को यहाँ पे कमबैक देख, हर एक में हम लोग को क्या देखने को मिल रहा है, यस वी शेप रिकवरी देखने को मिल रहा है। नो डाउट हम लोग स्टॉक के ऊपर आएंगे। ये देखिए 2018 आप देख सकते हैं इस कंपनी में भी गिरावट थी एंड इस कंपनी की अगर हम लोग बात करें इनफैक्ट यह 2018 के लेवल के ऊपर भी हम लोग को ट्रेड करते हुए देखने को मिला है, जो कि एक अच्छी बात है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, देखिए ये सारे ऑटो कंपनीज है दोस्तों। ये मैं आप लोगों को क्या बता रहा हूँ, ये बता रहा हूँ कि 2018 से ही हम लोग को पूरे ऑटो सेक्टर में गिरावट देखने को मिली थी एंड अभी हम लोग को पूरी तरीके से यहाँ पे रिकवरी देखने को मिल रही है इन हर एक स्टॉक्स में। देन अगर आप लोग देखोगे कुछ इंडिविजुअल स्टॉक्स ने ठीक किया है, कुछ स्टॉक अभी भी स्ट्रगल कर रही है। देखिए 2018 से गिरे हैं, कुछ कंपनी अगर हम लोग बात करें कमबैक कर रही थी बट वापस गिर गए, कुछ इनके अपने पर्सनल इंटरनल रीजंस भी है। बट मैं आप लोगों को बताने का बार बार यही एक मकसद है कि देखिए 2018 से गिरावट, then come back, then trading यहाँ पे चल रहा है। कितने सारे एग्जाम्पल है ये देखिए, अगर मैं यहाँ पे दैट्स इट, अगर इतना ही है तो पाँच का अगर मैं ओपन कर लूँ साल का, ये देखिए 2018 यहाँ पे भी हम लोग को गिरावट एंड ये तो भाई रॉकेट ही बन गया। सो बताने का मकसद समझ रहे हैं आप लोग, मेन मकसद ये है दोस्तों कि ऑटो सेक्टर में अब हम लोगों को बहुत ही शानदार रिकवरी देखने को पे मिले। एंड इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे कोई इंटरनल इशू नहीं है, ये जो नियम लाए थे वो हर किसी कंपनीज के लिए सेम है, इक्विवेलेंट है। सो इसमें गिरावट होती है तो आप ऐड भी कर सकते हो, ऑब्वियसली उसके लिए थोड़ा सा एक्सपीरियंस चाहिए, ऐड कर सकते हो। मतलब जैसे मैंने आप लोगों को कुछ यहाँ पे स्टॉक्स बताए थे, अभी अगर आप लोग ने यहाँ पे ऐड किया होगा तो ऑब्वियसली बहुत सारे लोगों का एवरेज प्राइस बहुत अच्छा नीचे आया होगा। एंड इवन दो ये कंपनी अपने पुराने लेवल तक पहुंची भी नहीं, स्टिल हम लोग को अच्छा खासा प्रॉफिट भी हो रहा होगा, राइट। ये सारी चीज़ें हम लोग को धीमे धीमे एक्सपीरियंस से आती है। जैसे मैं कहता हूँ कि एक्सटर्नल इशू है, आप चाहो तो ऐसे गिरावट में क्या कर सकते हो, एसआईपी भी कर सकते हो। जब वो रिकवर करेगा, रिकवरी कोई एक दिन में नहीं आती है, दो साल लग गए, बट ओवरऑल अभी पोर्टफोलियो यहाँ पे गिरने के बावजूद क्या मिल, हम लोगों को देखने को मिला, यस अभी पॉजिटिव मिलते हुए देखने को मिला है। सो दोस्तों कंक्लूजन क्या है, कंक्लूजन यही है कि ऑटो सेक्टर में हम लोग को शानदार रिकवरी देखने को मिली है। एंड आगे की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे ऑटो सेक्टर में हम लोग को और भी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। मैं अगेन कह रहा हूँ अच्छा परफॉर्मेंस, इसका अर्थ ये नहीं कि सिर्फ ग्रीन ही कैंडल्स बनते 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 वो आगे सेक्टर भागते ही रहेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। मिक्स रिएक्शन जरूर रहेगा, बट येस जिस तरीके से ये हैमरिंग हम लोग को देखने को मिला था, राइट, वो तो फिलहाल तो हम लोग को खत्म होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। अभी ऑटो सेक्टर की बात कर रहा हूँ तो कुछ स्टॉक्स मैं आप लोगों के सामने जरूर रखना चाहूँगा, अलग अलग सेगमेंट वाइज। सेगमेंट मतलब इंटरनल सेगमेंट, जैसे कि टू व्हीलर रहते हैं, जैसे कि अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो फोर व्हीलर रहते हैं, जैसे कि बस रहती है, हेवी व्हीकल रहते हैं, राइट, इलेक्ट्रिक व्हीकल भी रहते हैं। तो इससे रिलेटेड कौन, कौन से कौन से स्टॉक्स है जो कि नंबर वन पोजीशन पे ट्रेड कर रहे हैं, वो मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा। मैं अगेन कहना चाहूँगा ये मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं रहता है, आपको स्टडी करने के लिए ईजी पड़े, इसलिए ये सारी बातें मैं आप लोगों के लिए सामने यहाँ पे रख देता हूँ। तो सबसे पहले स्टॉक की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो अशोक लेलैंड। अशोक लेलैंड ये हेवी व्हीकल में बहुत अच्छा खासा काम करता है। हेवी व्हीकल्स मतलब कमर्शियल व्हीकल्स की अगर हम लोग बात करें, राइट, जो ये जो ट्रक्स रहते हैं, राइट, या फिर अगर हम लोग बसेस की बात करें, बड़े-बड़े, अगर हम आप लोगों ने देखा होगा ये अशोक लेलैंड के आप लोगों को ऐसी पैसेंजर व्हीकल देखने को नहीं मिलेगी, राइट। सो हेवी व्हीकल्स देखने को मिल जाते हैं, उसमें अशोक लेलैंड अच्छा कर रहा है। प्लस सरकार ने बजट में भी कैपेक्स से रिलेटेड बहुत सारी बातें की थी, बहुत अच्छा खासा जंप भी बताया था 35% के आसपास। सो जरूर यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कंस्ट्रक्शन सेक्टर में भी बढ़ावा देखने को मिलेगा। सो अशोक लेलैंड की अगर हम लोग बात करें, ये कंपनी में हम लोग को और भी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। कंपनी खराब नहीं है, बट सिचुएशन 2018 से खराब थी, बट अभी हम लोग को सारी चीज़ें रिकवरी में देखने को मिली है। बीच में मैंने वीडियो भी बनाया था कि हाँ 70 के आसपास है, आप चाहो तो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। एंड उसके बाद अगर हम लोग बात करें, कंपनी ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट मैं कहना चाहूँगा 50, 45, 40 के करीब गई थी, राइट। बट आज अगर आप देखोगे तो आप देख सकते हैं जिन्होंने एवरेज करके रखा था, पहले किसी ने 140, 160 पे बाई किया था, फिर 70 पे बाई किया, आज उनका एवरेज प्राइस इतना नीचे आ गया है कि अच्छा खासा उनको प्रॉफिट भी यहाँ पे हो रहा है। तो ये चीज़ हम लोगों को करने को यहाँ पे आनी चाहिए। कोई बात नहीं, जैसे मैंने कहा एक्सपीरियंस से ये सारी चीज़ें हम लोग सीख लेते हैं। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे फोर व्हीलर या फिर पैसेंजर व्हीकल की बात करें, no doubt Mahindra and Mahindra को आप लोग जरूर यहाँ पे पिक करके सोच सकते हो। आगे आप देख सकते हो 2018 का लेवल तोड़कर महिंद्रा एंड महिंद्रा ऊपर फिलहाल तो ट्रेड यहाँ पे कर रहा है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, नो डाउट यहाँ पे टाटा मोटर भी इलेक्ट्रिक व्हीकल के कारण अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहा है, तो आप इसके बारे में भी विचार यहाँ पे कर सकते हो। सो फोर व्हीलर हो गए, हेवी व्हीकल्स हो गए, अगर, अभी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो टू व्हीलर टू व्हीलर में बजाज AUTO पर्सनली मुझे थोड़ा सा अच्छा लगता है, निफ्टी फिफ्टी वाला भी स्टॉक है, आप जरूर इसको कंसिडर कर सकते हो। क्या टू व्हीलर में सर टीवीएस मोटर को भी देख सकते हैं? हाँ जरूर, इन दोनों में कांटे की टक्कर है, TVS motor and Bajaj auto की अगर हम लोग बात करें तो आप जरूर इनको फोकस में रख सकते हो। नेक्स्ट जो स्टॉक है इसको इग्नोर करना मैं पसंद करूंगा। मैं अगेन कह रहा हूं दोस्तों, मैंने बोला इग्नोर करना, एंड वो है हीरो मोटो। बहुत सारे इंटरनल इश्यूज भी हम लोग को देखने को मिले थे एंड कंपनी की सेल्स की बिकवाली भी हम लोग को डाउन ही देखने को मिली, तो ये भी एक पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो कौन सी कंपनी, वीएस रिटेलर, इसको तो स्ट्रेट अवे इग्नोर ही कर देना, इतना कुछ खास ये स्टॉक नजर नहीं आता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें इलेक्ट्रिक व्हीकल में ही, अगर आपको बसेस में इंटरेस्टेड है तो आप लोग यहाँ पे मैं जरूर कहना चाहूँगा ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक को भी आप लोग सीरियसली यहाँ पे ले सकते हो। सो बताने का मकसद क्या है दोस्तों, ओवरऑल इतना ही कहना चाहूँगा कि ऑटो सेक्टर में शानदार रिकवरी देखने को मिली है। एंड उसी के साथ साथ दोस्तों एक और चीज़ है कि ऑटो सेक्टर अगर अकेला गिरता है तो इसका अर्थ ये नहीं कि सिर्फ वही गिरेगा, बाकी कुछ सेक्टर्स भी है जो कि उसी के ऊपर काम करते हैं, जैसे कि ऑटो एंसिलरी, आप देख सकते हैं ये भी 2018 से गिरा, देन रिकवरी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। सो वो कौन सा सेक्टर है यहाँ पे ऑटो एंसिलरी। तो मदरसन सुमी की भी अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि आने वाले समय में ये भी सेक्टर वाला जो स्टॉक है वो अच्छा खासा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे सकता है। हालांकि ये लार्ज कैप है तो बहुत ज़्यादा तेजी नहीं देखने को मिलेगी, बट एक डिसेंट परफॉर्मेंस आप लोगों को ये भी स्टॉक जरूर यहाँ पे दिखा सकता है। एंड बाकी ऑटो एंसिलरी वाले स्टॉक्स भी, चाहे वो मिंडा हो या मिंडा इंडस्ट्री हो जिसका नाम अभी यूनो मिंडा हो चुका है, अगर मैं बात करूँ तो मतलब वो प्रोसेस चल रहा है, या फिर अगर मैं टालब्रोस की बात करें, इन कंपनीज में हम लोग को जरूर यहाँ पे एक चमक देखने को मिल सकती है। सोना कॉमस्टार जैसे भी नई कंपनियां इसमें अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखा सकती है। तो ये सारी बातें हम लोगों ने यहाँ पे सीखनी होती है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि यहाँ पे अभी ऑटो सेक्टर हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है कि ये जो सर्कल था उसके बॉटम पे था, अभी धीमे धीमे करके वो हम लोग को ऐसे ऊपर आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, राइट। एंड जैसे ही ये अच्छा परफॉर्मेंस करेगा, हर एक सेक्टर से रिलेटेड जो इंटरनल सेगमेंट से रिलेटेड जो अच्छी कंपनी है वो बहुत ही अच्छा खासा स्टॉक हम लोग को परफॉर्मेंस देते हुए देखने को मिल सकता है। सो जरूर इन स्टॉक्स को क्या कर सकते हो आप लोग, स्टडी कर सकते हो, इनको फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। सो आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, लॉजिक पसंद आएगा, तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।